नमस्कार, Right to Know में आपका स्वागत है। भारत में जब से 2014 से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार बनी है, तब से ही कांग्रेस समेत अन्य विपक्षी दल हमेशा सरकार के ऊपर निशाना जताते रहते हैं और निशाना करते करते वो कहते हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार कमजोर सरकार है और हमारी सरकार मजबूत सरकार थी, यानी जो कांग्रेस के भूतपूर्व की सरकार थी वो काफी मजबूत थी। आपको पता ही होगा कि भारत में विगत 60 से पैंसठ वर्षों तक सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस का ही शासन था। वो नेहरू हो, इंदिरा गांधी हो, शास्त्री जी हो, पीवी नरसिम्हा राव हो, मनमोहन सिंह हो, राजीव गांधी हो, सब ये कांग्रेस परिवार से ही आते हैं और सारे कांग्रेस का शासन ही था। अब हमें ये जानना बड़ा जरूरी हो जाता है कि क्या वाकई में ये जो मोदी सरकार है वो मजबूत है या कमजोर है, क्योंकि हम कई मौके पर देख चुके हैं, बालकोट एयर स्ट्राइक हो, उड़ी का सर्जिकल स्ट्राइक हो, हर मोर्चे पर मोदी सरकार ने जो किया है वो देश शायद पहले कभी नहीं किया था। या अभिनंदन का मामला ही हो, पाकिस्तान में हमारे फाइटर प्लेन से एक पायलट अभिनंदन गिर गया, उसके बाद भी पाकिस्तान ने उसे बाइज्जत सही तरीके से भारत में छोड़ दिया। ये क्या कमजोरी की निशानी है या मजबूती की निशानी है? ये आप ही हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। लेकिन कांग्रेस की कमजोरी का कारनामा हम आपको बताएंगे। आज हम बात करते हैं कि जब कांग्रेस सरकार थी तो ऐसी कमजोरी थी जिसे जानकर आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। तो वीडियो को आप अंत तक सुनिएगा। मामला उठता है 1970 में। 1970 में बंगाल की खाड़ी में एक बड़ा सा द्वीप जो 2500 स्क्वायर मीटर का था वह अचानक उभर आया। इसे सबसे पहले अमेरिका की एक सैटेलाइट ने देखा। उस वक्त इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी भारत की, क्योंकि यह भी एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक एरिया में बना था और वहां तेल और गैस होने की प्रचुर संभावनाएं थी, इसीलिए भारत में इस नए बने द्वीप पर अपना हक जता दिया। फिर बांग्लादेश की संसद में प्रस्ताव पास किया गया यह न्यू मूर द्वीप उसका है और उसने इस नए बने द्वीप का नाम साउथ तालपट्टी रखा है। उन्नीस सौ इक्यासी में इंदिरा गांधी ने बीएसएफ को आदेश दिया कि वह इस द्वीप पर जाकर अब अपनी चेक पोस्ट बनाए और अपना हक जताए। बीएसएफ प्रधानमंत्री के आदेशानुसार न्यू मूर द्वीप पर गई, तब बांग्लादेश नेवी के लोग आए और फायरिंग करके उन्हें भगा दिया। इस दौरान एक भारत के जवान की मौत तक हो गई और बीएसएफ के कई जहाजों को नष्ट कर दिया गया। अब आप जरा पता लगा लीजिए कि उन्नीस सौ इक्यासी में भारत का प्रधानमंत्री कौन था। क्या मोदी जी थे या bjp का कोई था या rss का कोई था? नहीं, उस समय कांग्रेस का ही प्रधानमंत्री था और वो भी दुर्गा जिसको बोलते हैं ये कांग्रेसी लोग, वो इंदिरा गांधी ही थी। फिर हार कर भारत के प्रधानमंत्री इस नए बने द्वीप को मामले पर अपने अधिकार को लेकर संयुक्त राष्ट्र संघ की एक संस्था परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में लेकर गई। कोर्ट ने स्टे ऑर्डर दे दिया, यानी जब तक फैसला नहीं आएगा तब तक कोई भी पक्ष द्वीप से 10 किलोमीटर एरिया में आ जा नहीं सकेगा। दशकों तक सुनवाई हुई। 2014 में इस कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि इस द्वीप के 60% हिस्से पर बांग्लादेश का अधिकार होगा और 40% हिस्से पर भारत का अधिकार होगा। अभी यह मामला चल ही रहा था कि अचानक से यह द्वीप दिखना बंद हो गया। सैटेलाइट से भी देखा गया यह द्वीप नजर कहीं नहीं आया। इसका मतलब था कि द्वीप गायब हो गया। भारत और बांग्लादेश दोनों के अधिकारी बंगाल की खाड़ी में गए, लेकिन उन्हें यह द्वीप नजर नहीं आया। फिर पता चला कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से यह द्वीप समुद्र में विलीन हो गया।
यानी खत्म हो गया और इस तरह से भारत और बांग्लादेश के बीच विवाद का खात्मा हो गया। अब इस मामले से आप अंदाजा लगाइए कि उन्नीस सौ इक्यासी में जब सरकार इंदिरा गांधी आयरन लेडी के नाम से जो तथाकथित कांग्रेसी उन्हें कहते हैं, उनकी सरकार थी, तो बीएसएफ को बांग्लादेश जैसे एक टुच्चे से देश के सैनिक ने मारकर भगा दिया और यहाँ तक कि हमारे एक जवान की हत्या तक कर दी और कई नावों को नष्ट कर दिया। तो अब आप ही तय कीजिए कि मोदी सरकार कमजोर है या मजबूत है, या कांग्रेस मजबूत थी या कमजोर थी। कांग्रेस मजबूत थी एक ही मायने में, वो था दंगा कराने के मामले में, और किसी भी मामले में कांग्रेस मजबूत नहीं थी। आपका क्या राय है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए। Know your right by right to know. Thank you.